आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
क्वेश्चन हमारे पास एक समतलोत्तल लेंस के वक्री पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या 20 सेंटीमीटर है। यदि लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक यहाँ पर एक दशमलव पाँच दिया हुआ है तो हमें कंडीशंस देखनी है कि कौन सा उसमें सही होता है। बोला ये जा रहा है पहले विकल्प पे कि केवल उन वस्तुओं के लिए उत्तल लेंस के रूप में यह कार्य करता है जो इनकी जो इसकी वक्र की ओर स्थित होती हैं। दूसरा बोला है कि वो उन वस्तुओं के लिए अवतल लेंस के रूप में कार्य करेगा जो इसके वक्र की ओर स्थित होते हैं, ठीक है। तीसरा है कि उत्तल लेंस की तरह कार्य करेगा, इस बात से परे कि वस्तु किस दिशा में और किस ओर पर स्थित है, ठीक। और चौथे विकल्प में कहता है कि अवतल लेंस की तरह यह कार्य करता है, इस बात से परे कि वस्तु किस ओर स्थित होती है, ठीक। समतलोत्तल लेंस यहाँ पर है जिसे हम समतल उत्तल लेंस कहते हैं, मतलब एक पृष्ठ उसका समतल होता है, दूसरा पृष्ठ उसका वक्रीय उत्तल के रूप में होता है। ये अलग अलग स्थितियां हमने हमें लेनी पड़ेंगी। कैसे? एक तो हमने मुख्य अक्ष ले लिया, अब हम एक समतल उत्तल लेंस बना लेते हैं। पहली स्थिति हमने एक समतल उत्तल लेंस ले लिया, ठीक है। अब वस्तु की स्थिति को हम ये बताते हैं कि वस्तु समतल की तरफ उपस्थित होती है, तो वस्तु यहाँ पर समतल की तरफ है, हम ये मान के चलते हैं ए और बी के रूप में, ठीक है। ए बी हमारे पास हो गया। अब देखिए अभी ऐसी स्थिति है तो पहला पृष्ठ हमारे पास क्या हो जाएगा जिसके संपर्क में वो होता है, पहला पृष्ठ हमारे पास हो जाता है समतल पृष्ठ, दूसरा पृष्ठ हो जाता है वक्र पृष्ठ। वक्र पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या हमें दे दी गई है और पहले के लिए अगर उसकी वक्रता त्रिज्या की बात करें तो आर वन का मान हमारे लिए कितना होगा? देखिए किसी भी समतल पृष्ठ के लिए अनंत होता है और वक्री त्रिज्या का मान अनंत होगा पहले पृष्ठ के लिए जो समतल पृष्ठ है। दूसरा पृष्ठ आर टू के रूप में अगर हम लेते हैं तो उसका मान हमें कितना दिया हुआ है, बीस सेंटीमीटर। कहाँ से देख रहे हैं दूरी, हम बीस सेंटीमीटर देख रहे हैं आ, वक्र के बिंदु से। बिंदु से किस दिशा में, उल्टी दिशा पर देख रहे हैं। परिमाण हमारे पास किसमें आएगा, परिमाण हमारे पास आएगा निगेटिव ऋणात्मक में। ऐसे हम लिखें तो ऋण बीस सेंटीमीटर हमने कह दिया। अब चूंकि वस्तु अगर समतल पर स्थित होती है, लिखेंगे क्या, उसे हम लिखते स्मॉल एफ के रूप में, तो एक बटे स्मॉल एफ अगर हमने ले रखा है इसे, तो ये हमारे पास बनता है म्यू ऋण एक, ठीक है। और ये हमारे पास बन जाएगा एक बटे आर वन ऋण एक बटे are to के रूप में, ठीक है। अब सभी के मान हम रख लें तो एक बटे स्मॉल एफ रखें और म्यू का मान हमारे पास सीधे डायरेक्टली हम लिख दें शून्य दशमलव पाँच ऋण एक करके, और एक बटे आर वन अगर हम लें तो एक बटे आर वन अनंत हो जाता है तो पूरा टर्म शून्य हो जाएगा और धन हम कर देते हैं डायरेक्टली इसे एक बटे बीस के रूप में, ठीक। तो एक बटे बीस और इस तरह से देखें तो एक बटे स्मॉल एफ का मान हमारे पास आता कितना है, ये हमारे पास शून्य दशमलव पाँच, पाँच बटे इसे हम लिख देते हैं दो सौ, तो ये क्या बनेगा पाँच और चार, तो ये हमारे पास बन जाता है एक बटे चालीस। तो एक बटे स्मॉल एफ का मान, मतलब अगर हम डायरेक्टली एफ का मान लिखें तो वो क्या होता है, स्मॉल एफ के रूप में इसका मान बन जाता है चालीस सेंटीमीटर। किसमें आया है मान, धनात्मक में आया है। फोकस दूरी किसकी धनात्मक होती है, उत्तल लेंस या अवतल लेंस की, क्योंकि हमें दो ही यहाँ पर बताए गए हैं, उत्तल लेंस या अवतल लेंस। तो इस तरह से वस्तु समतल की तरफ उपस्थित होती है तो जो लेंस है, ये किसकी तरह कार्य करेगा? उत्तल लेंस की तरह कार्य करेगा, क्योंकि उत्तल लेंस के लिए उसकी फोकस दूरी का मान धनात्मक होता है। ठीक, ये तो हमारे पास पहली स्थिति हो गई। बिल्कुल इसी तरह दूसरी स्थिति बना दे। स्थिति हमने कुछ इस तरह ले ली कि वस्तु वक्र की ओर उपस्थित होता है या स्थित होता है। तो ए बी हमने वस्तु की स्थिति को बता दिया। हमारे पास वक्र पृष्ठ हैं दो प्रकार से, एक पहला पृष्ठ हो जाता है और एक दूसरा पृष्ठ हो जाता है। ठीक है, तो अभी हम वन डैश और टू डैश लिख देंगे क्योंकि दूसरी स्थिति हमारे पास है। टू डैश में जो उसके लिए वक्रता त्रिज्या का मान होता है are to के रूप में, are to dash हम कह देते हैं, वो अनंत होगा। ठीक, क्योंकि किसी समतल पृष्ठ के लिए अगर उसकी वक्रता त्रिज्या देखी जाए तो वो क्या होता है, अनंत होता है। जबकि हम वक्र पृष्ठ के लिए देखें तो उसे आर वन डैश के रूप में हमने प्रस्तुत कर रखा, जिसका मान आएगा 20 सेंटीमीटर। इसका मान हम धनात्मक लेते हैं, क्यों? क्योंकि हम ध्रुव से देखते हैं, मुख्य केंद्र बिंदु से हम देखते हैं इसके मान को, प्रकाश केंद्र से देखते हैं, जो दाहिनी दिशा पर, दाहिनी दिशा को हम धनात्मक लेते हैं। ठीक है, बिल्कुल वही सूत्र हम लगाएंगे, लेकिन एक बटे एफ डैश के रूप में हम कह देते हैं इस बार। ठीक है, तो उसका मान क्या हो जाएगा, उसका मान हो जाएगा म्यू ऋण एक। देखिए अर्थ जो है वो बदल नहीं रहा है। अब यहाँ पर देखें तो इसे हम लिख पाते हैं आर वन डैश ऋण एक बटे are to dash के रूप में। ठीक, तो ये हमारे पास बनता है एक बटे एफ डैश के रूप में, कितना मान शून्य दशमलव पाँच, और यहाँ पर करें तो एक बटे आर वन डैश को हम लेते हैं तो एक बटे बीस के में आएगा, और ऋण करें तो ये हमारे पास एक बटे अनंत, मतलब टोटल टर्म हो जाता है शून्य यहाँ पर। ठीक, तो ये भी हमारे पास कितना आया, इस तरह से इसका मान फिर से एक बटे एफ डैश के रूप में, और शून्य दशमलव पाँच को पाँच लिख दिया हमने, नीचे लिखे तो वो दो सौ हो जाता है, पाँच करें तो ये हमारे पास फिर से चालीस ही आया, वो भी धनात्मक में, मतलब एफ डैश का मान फोकस दूरी का मान दूसरी स्थिति पर भी कितना आता है चालीस सेंटीमीटर, वो भी धनात्मक में। तो फोकस दूरी जब भी धनात्मक आती है तो उस लेंस के लिए जिसके लिए फोकस दूरी का मान धनात्मक होता है, किस प्रकार का लेंस होगा, वो उत्तल प्रकार का लेंस होगा, तो इसे हम उत्तल लेंस कहते हैं। ठीक, तो उत्तल लेंस यहाँ पर हुआ। अब उत्तल लेंस के लिए देख लें तो दोनों स्थितियों पर, चाहे वस्तु वक्र की तरफ उपस्थित हो, समतल की तरफ उपस्थित होती है, तो दोनों स्थितियों में हमें क्या मिल रहा है, दोनों स्थितियों में हमें फोकस दूरी का मान चालीस ही मिल रहा है। मतलब वो उत्तल लेंस के लिए बता रहा है क्योंकि मान धनात्मक हमारे पास आ रहे हैं, तो दोनों स्थितियां उत्तल लेंस की तरह ही कार्य करेंगी। तो इस तरह से ऑप्शन सी जो ये बताती है कि उत्तल लेंस की तरह कार्य करेगा, इस बात से परे कि वस्तु किस ओर स्थित होती है। ठीक, thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।